देखो आप नोट कर लिया सबने। आ, इसके अंदर क्या है आपका रिटायरमेंट बेनिफिट। सैलरी के अंदर क्या क्या कर चुके हैं हम। सैलरी के अंदर मीनिंग ऑफ सैलरी हमने देख लिया है। मीनिंग ऑफ सैलरी के बाद हमने क्या देखा, मीनिंग ऑफ सैलरी के बाद हमने ग्रेड सैलरी देख लिया कैसे निकाला जाता है। फिर आपका मैंने ड्यू चार्जेस सैलरी देख लिया। इसके बाद हमने अलाउंसेस कर लिए जिसके अंदर स्पेशल अलाउंस था कुछ लिमिट सब्जेक्ट टू, जैसे children education allowance, hostel expenditure allowance. और इसके बाद हमने एक कर लिया फुल्ली टैक्सेबल अलाउंसेस भी, फुल्ली टैक्सेबल अलाउंस में सिटी कंपनसेटरी अलाउंस। इसके बाद फुल्ली एग्जेम्प्ट अलाउंसेस भी देख लिए हमने, जो कि जज को दिया जाता है या कोई आउटसाइड इंडिया वर्क करता है गवर्नमेंट एम्प्लॉय तो उसको दिया जाता है। एंटरटेनमेंट अलाउंस देख चुके हैं। इसके बाद हम प्रोफेशनल टैक्स देख चुके हैं। एच आर ए कर लिया हमने, house rent allowances. House rent allowances के अंदर क्या था हमारा कि जो एग्जेम्प्ट होता है वो होता है लोअर ऑफ कितना actual H R A receive rent paid minus ten percent of salary for retirement benefit और फिफ्टी और फोर्टी डिपेंड अपॉन सिटीज। इसके बाद हमने लास्ट क्लास के अंदर प्रोविडेंट फंड भी करा, जिसके अंदर दो पार्ट किए हमने, unrealise provident sorry unrecognised provident fund और recognise provident fund. Recognise provident fund था वो तो जमा करते टाइम पे टैक्सेबल होता था, अनरिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड विड्रॉन करते, जमा करते टाइम पे एम्प्लॉयर वाला तो कोई एम्प्लॉयर वाला टैक्सेबल होता है सब्जेक्ट टू ट्वेल्व परसेंट और उसका ब्याज होता है, दोनों का ब्याज होता है nine point five exempt balance taxable. और विड्रॉन के टाइम पे एम्प्लॉयर वाला फुल्ली टैक्सेबल और इंटरेस्ट फुल्ली टैक्सेबल और एम्प्लॉय वाला इंटरेस्ट अदर सोर्स में और एम्प्लॉय वाला कंट्रीब्यूशन जो होगा वो टैक्सेबल नहीं होगा। यहां तक के बाद हमारा बेसिक बेसिक सैलरी का कुछ कॉन्सेप्ट खत्म हो गया, बिल्कुल बेसिक बेसिक। अब यहां से सैलरी के अंदर देखो, एक होता है रिटायरमेंट बेनिफिट, एक होता है परक्विजिट्स। आपके एग्जाम में क्वेश्चन या तो रिटायरमेंट बेनिफिट पे पूछा जाता है या फिर परक्विजिट्स के बेस पे पूछा जाता है, दोनों कभी नहीं आता। तो सबसे पहले मैं रिटायरमेंट बेनिफिट करूंगा, जैसे खत्म होगा ये सारा टॉपिक फिर परक्विजिट्स पे आएंगे। रिटायरमेंट बेनिफिट क्या होता है हमारा, बेसिकली रिटायरमेंट बेनिफिट होता है जब पर्सन रिटायर होगा तो उसे क्या-क्या मिलेगा। तो जब रिटायर होगा तो जो जो उसे मिलेगा वो भी एज अ सैलरी टैक्सेबल माना जाएगा रिटायरमेंट के बाद। अब रिटायरमेंट कभी भी हो सकता है, हो सकता है वो जैन में हो जाए, हो सकता है वो मार्च में हो, हो सकता है वो अप्रैल में हो। तो इस क्वेश्चन में सबसे ज्यादा जो थोड़ा सी प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, सैलरी दस महीने का भी लेना पड़ सकता है, सैलरी नौ महीने का भी लेना पड़ सकता है। मान लो रिटायरमेंट वो दिसंबर में हो जाता है तो फिर कितने महीने का सैलरी मिला उसे, दस महीने का। बैलेंस तीन महीने का पेंशन लेना पड़ जाता है, क्योंकि रिटायरमेंट के बाद भी क्या मिलता है हमें? पेंशन। तो रिटायरमेंट बेनिफिट में अलर्ट रहना थोड़ा थोड़ा सा ये देखना है कि भाई सैलरी हो सकता है कि पूरे टाइम का भी ना हो, और दूसरा पॉइंट हो सकता है बैलेंस पेंशन होगा और पेंशन में भी कुछ पार्ट्स हैं। तो आज हम करेंगे रिटायरमेंट बेनिफिट। रिटायरमेंट बेनिफिट में से एक तो है पेंशन, जो कि अभी नहीं करेंगे। पेंशन सेक्शन टेन टेन ए क्या होता है, कम्यूटेड नॉन कम्यूटेड बाद में देखेंगे। उसके बाद दूसरा है हमारा है लीव सैलरी, जो आपके हॉलीडेज जिसको आप अवेल नहीं करते उसका पैसा मिलता है रिटायरमेंट के बाद एक्यूमुलेट होके, उसका क्या करेंगे जब करेंगे तो आराम से समझेंगे। मेन कॉन्सेप्ट आप आज है gratuity. Gratuity क्या होता है, एक तरीके से मान लो टिप होता है। आपने फर्स्ट ईयर में लॉ में भी पढ़ा होगा gratuity, कि जब कोई एम्प्लॉय अपने एम्प्लॉयर के पास बहुत सारे टाइम से जॉब करता है तो जब वो छोड़ के जाने लगता है तो एम्प्लॉयर उसको थोड़ा सा अमाउंट दे देता है, उसे बोलते हैं gratuity. Gratuity निकालने का वहां पे आपको कोई टेक्निक नहीं बताया गया था, यहाँ पे income tax में बताया गया है कैसे निकालना है gratuity आपको। अब gratuity की मैं बात करूं सेक्शन टेन टेन, तो gratuity किस एम्प्लॉय को मिल सकता है? Gratuity मिल सकता है एक तो हमारा गवर्नमेंट एम्प्लॉय को जो सरकारी काम करता है। अब गवर्नमेंट एम्प्लॉय कौन सा, दो तरीके के गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, सेंटर स्टेट। अगर आप यहाँ के दिल्ली में जॉब करते हो, यानी अगर आप करते हो दिल्ली जल बोर्ड में तो स्टेट में हो, या दिल्ली के एमसीडी स्कूल में तो स्टेट में हो। लेकिन अगर आप करते हो दिल्ली पुलिस में तो वो सेंटर की जॉब है। तो कुछ एक चीज सेंटर स्टेट ऑर्गेनाइज करता है, कुछ एक चीज आपका स्टेट, आपका स्टेट गवर्नमेंट। तो सेंटर गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, तो आपको इस चक्कर में नहीं पड़ना। बस मैंने ऐसा बता दिया कि भाई गवर्नमेंट एम्प्लॉय कौन होता है, दोनों हो सकते हैं, सेंटर भी स्टेट भी। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलता है gratuity आफ्टर रिटायरमेंट तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है। अगर डेथ हो जाए बीच में तब मिलता है, तब भी क्या है, फुल्ली एग्जेम्प्ट है। During the job death. Gratuity के अंदर आपको कंडीशन पता होना चाहिए। 1972 में लिखा था कि या तो आप पांच साल तक कंटिन्यू जॉब करो, सेक्शन टू ए के हिसाब से बताया था पांच साल कंटिन्यू जॉब करो। अगर पांच साल कंटिन्यू जॉब नहीं करते तो आपको gratuity नहीं मिलेगा। लेकिन अगर इन केस ऑफ डेथ हो जाता है, रिट्रेंचमेंट हो जाता है, या फिर कोई और रीजन होता है, आपको बीच में जॉब छोड़ना पड़ रहा है, पर, आ, मालिक के तरफ से छोड़ना पड़ता है, तो पांच साल कंपलसरी नहीं होता। और डेथ के केस में जब डेथ होगा तभी gratuity के लिए एलिजिबल हो जाओगे। तो फुल्ली एग्जेम्प्ट आफ्टर रिटायरमेंट और डेथ। हमारा इस वाले में तो गवर्नमेंट वाले में टेंशन ही नहीं है, लेकिन मान लो gratuity बीच में निकाल लेता है, हम कई बार बीच में भी निकाल लेता है, निकाल सकते हैं। तो gratuity अगर ये बीच में निकालता है बिफोर रिटायरमेंट तो फुल्ली टैक्सेबल है, उसके बारे में नहीं सोचना।
नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय, अब ये कौन होता है नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय? जो किसी इंडिविजुअल के पास काम करता हो, जैसे कोई प्रोविजन का स्टोर या किसी पार्टनरशिप में काम करता हो, या फिर कोई कंपनी में काम करता हो प्राइवेट लिमिटेड या फिर लिमिटेड कंपनी में। तो नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए दो पार्ट है, कवर्ड और not covered. Gratuity under the act of covered और gratuity under the act of not covered. इसका मतलब है या तो वो gratuity एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड है 1972 में या फिर रजिस्टर्ड नहीं है। क्वेश्चन आपको क्लियरली बता देगा कि ये कवर्ड है या फिर नहीं है। नहीं बताता तो फिर आप अजम्पशन लेके कोई भी कर सकते हो। कवर्ड की बात करें, जब कवर्ड होगा तो जितना भी gratuity मिला, मान लो कि मिलता है उसे 20 लाख, 25 लाख, 5 लाख, 6 लाख, जो भी मिलता है उसका सारा का सारा सैलरी में टैक्सेबल नहीं होगा, कुछ पार्ट एग्जेम्प्ट होगा। एग्जेम्प्ट कितना होगा? एक्चुअल रिसीव, इन तीनों में से lower, actual receive maximum limit 10 lakh या 20 लाख, यानी पुराने वाले टाइम के हिसाब से हमारा 10 लाख हुआ करता है, जो कि 2018 में रिवाइज हो गया, 10 को गवर्नमेंट ने बढ़ा के कर दिया 20 लाख। तो सब्जेक्ट टू आपके कॉलेज में कौन सा एप्लीकेबल होगा इस साल के लिए, तो 10 लाख एप्लीकेबल होगा, फिर भी अपने कॉलेज में आप कंफर्म कर सकते हो क्या हो। बाकी आने वाले टाइम में आपको पर्पस रहेगा कि 20 लाख ही हो जाएगा। जब अगले साल आप देखोगे gratuity में तो क्या नजर आएगा, मैक्सिमम लिमिट 20 लाख नजर, नजर आएगा, 10 लाख का कोई डिस्कशन नहीं होगा। अभी इस साल में बस मैंने दोनों बता दिया। तो एग्जेम्प्ट होगा कवर्ड वाले का lower of actual receive maximum limit 10 lakh और 20 लाख। थर्ड 15 बाई 26 ये फॉर्मेट में गिवन है, into last month drawn salary. जैसे कोई पर्सन मान लो दिसंबर में जॉब छोड़ता है तो दिसंबर से पहले लास्ट मंथ कौन सा होगा, नवंबर की सैलरी लेंगे यहां, ठीक है। यानी जिस साल उसने जॉब, जिस मंथ में उसने जॉब किया उससे लास्ट मंथ की जो भी ड्रॉन सैलरी होगी जो उसने लिया था वो, अगर दिसंबर 31 को होता है तो दिसंबर में जो सैलरी लिया था वो कंसिडर कर लिया जाएगा। तो पंद्रह बटे छब्बीस इंटू में last month drawn salary in excess number of completed year in excess of 6 month, कितने साल जॉब किया उसको भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सिंपल लैंग्वेज में बोलूं, 20 साल काम किया तो मल्टीप्लाई बाय, लेकिन कई बार 20 साल 5 महीने भी हो सकते हैं, कई बार 20 साल 7 महीने भी हो सकते हैं। तो अगर 20 साल 7 महीने हुआ तो लेंगे 21, 20 साल 5 महीने हुआ तो लेंगे 20, 20 साल 6 महीने हुआ तो लेंगे 20। कहा गया इन एक्सेस ऑफ 6 मंथ वाले को आप राउंड फिगर करोगे। अगर आपका 6 महीने ही होता है उसको राउंड फिगर में आप लोअर साइड ले जाओगे। दोबारा सुन लो आप, अगर 20 साल 5 महीने होता है, सपोज करो मैंने बोला 20 ईयर 5 मंथ, तो कितने से मल्टीप्लाई करोगे? 20। अगर 20.6 तो 20, अगर 20.7 21, ठीक है। इन एक्सेस ऑफ 6 मंथ का कंसेप्ट ये है। In excess of 6 month के राउंड फिगर जो भी करोगे आप ऊपर की साइड, वो 6 महीने से ऊपर होगा तभी करा जाएगा। तो देखो gratuity में पहला था एक्चुअल रिसीव, दूसरा मैक्सिमम लिमिट 10 और 20 और पंद्रह बटे छब्बीस इंटू में लास्ट मंथ ड्रॉन सैलरी जब रिटायर होगा, multiply number of completed year in excess of 6 month. Salary का मतलब क्या है? Basic plus full DA. Full DA का मतलब कोई सा भी डीए हो, रिटायरमेंट बेनिफिट हो, जैसे कोई भी हो, सारा डीए यहाँ पे कवर्ड करेंगे। तो ये किसका है हमारा? कवर्ड का। नॉट कवर्ड में आते हैं। नॉट कवर्ड का मतलब जिसने अपने gratuity एक्ट में अपने आप को कवर्ड नहीं करा रखा, एग्जेम्पशन मिलेगा फिर लोअर ऑफ। पहला पॉइंट सेम एक्चुअल रिसीव, दूसरा पॉइंट 10 लाख या फिर तीसरा पॉइंट चेंज हो गया, यहाँ पंद्रह बटे छब्बीस था, यहाँ पंद्रह बटे तीस हो गया, फिफ्टीन अपॉन थर्टी इंटू में एवरेज सैलरी। वहां पे लास्ट मंथ ड्रॉन सैलरी था, यहाँ पे इंटू में number of completed year ignore fraction, मतलब इंटू में नंबर ऑफ कंप्लीटेड ईयर तो रखना ही रखना है। अगर मान लो 20 साल 5 महीने हुए तब भी 20, 20 साल 6 महीने हुए तब भी 20, 20 साल 7 महीने हुए तब भी, यानी फ्रैक्शन को इसमें नहीं देखना। आपको क्वेश्चन के अंदर क्या होगा, गिवन होगा कि इस एम्प्लॉय ने 1990 में ज्वाइन किया था, रिटायरमेंट इस डेट से हो रहा, तो आपको ईयर काउंट करना पड़ेगा इस केस में कि कितने साल उसने जॉब किया है। अब यहां पे सैलरी का मतलब अलग है, basic plus DA retirement plus percentage, लेकिन basic plus DA percentage commission है ना, वो 10 मंथ का एवरेज होगा। यहाँ पे एवरेज है ना, तो यहाँ पे लिया जाएगा हमारा 10 महीने का एवरेज सैलरी। इस बात को आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे कौन सा सैलरी है, लास्ट मंथ ड्रॉन सैलरी, और यहाँ पे पहले 10 बार प्लस करोगे फिर 10 से डिवाइड करोगे। कई बार तो सेम आएगा, लेकिन जब मंथ में चेंज हो जाएगा तो वो चेंजेस आ जाएगा उसके अंदर। तो मैं सिंपल बोलूं, 10 10 gratuity दो पार्ट में डिवाइडेड है। एक होगा हमारा कौन सा एम्प्लॉय, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के लिए एग्जेम्प्ट है। नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय में दो पार्ट हो सकते हैं, एक हो सकता है कवर्ड और एक हो सकता है हमारा नॉट कवर्ड। कवर्ड हुआ तो एग्जेम्पशन मिलेगा lower of point number 1 actual receive, point number 2 maximum limit 10 lakh या 20 लाख, पॉइंट नंबर 3 पंद्रह बटे छब्बीस इंटू में last month drawn salary into में number of completed year ignore fraction. Salary क्या है, बेसिक प्लस में फुल डीए। इसके बाद नॉट कवर्ड है तो फिर से एग्जेम्पशन चेंज हो जाएगा। एग्जेम्पशन क्या मिलेगा? एक्चुअल रिसीव, नंबर दो दस या बीस, नंबर तीन पंद्रह बटे तीस चेंजेस जो हो गया पंद्रह बटे तीस इंटू में एवरेज सैलरी और इंटू में नंबर ऑफ कंप्लीटेड ईयर, लेकिन फ्रिक्शन को इग्नोर करेंगे। यहाँ पे सैलरी का मतलब है बेसिक डीए प्लस परसेंटेज, और डीए भी कौन से वाला? रिटायरमेंट बेनिफिट वाला, और एवरेज सैलरी होगा पिछले दस महीने का एवरेज सैलरी। चाहे पिछले दस महीने में आपका ईयर भी क्रॉस हो जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हमें लास्ट टेन मंथ जब रिटायर होगा उससे लास्ट टेन मंथ काउंट करेंगे, उन सब सैलरी को जोड़ेंगे और फिर डिवाइडेड बाय टेन कर देंगे और वो रखेंगे यहाँ पे एवरेज सैलरी। ठीक है, तो जब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे इसका तो और ज्यादा क्लियर होगा। तो कवर्ड नॉट कवर्ड पंद्रह बटे छब्बीस, इसके अंदर मेजर चेंजेस याद रखने का तरीका कवर्ड नॉट कवर्ड में क्या है, जो कवर्ड है वहां पे पंद्रह बटे और नॉट कवर में, और कवर्ड वाले में लास्ट है और यहाँ एवरेज। ईयर की बात करें तो ईयर में सिक्स मंथ के बाद फ्रिक्शन लेना है और इसमें फ्रिक्शन सैलरी में यहाँ पे फुल डीए और यहाँ पे रिटायरमेंट बेनिफिट, लेकिन यहाँ पे एवरेज सैलरी किया जाएगा आपका। तो ये पूरा का पूरा आपका gratuity का था। Gratuity के ऊपर आपका अलग से भी क्वेश्चन आ सकता है। मैंने अभी सिर्फ डिस्कशन किया है आपसे gratuity का, पेंशन और लीव सैलरी या लीव एनकैशमेंट का भी मैंने कोई डिस्कशन नहीं किया है। तो हर क्वेश्चन में आएगा आपका gratuity, कवर्ड और नॉट कवर्ड आपको देखना है। अगर नहीं पता चलता तो ऐसा सिचुएशन में अजम्पशन ले सकते हैं, या फिर उसके अंदर आपको दिखेगा क्वेश्चन को देख के कि वो डीए रिटायरमेंट बेनिफिट का बोल रहा है। जब ये डीए रिटायरमेंट बेनिफिट का बोल रहा है और कवर्ड नॉट कवर्ड नहीं बोल रहा, तो ऑब्वियस है मुझे तो लग रहा है यही वाला है, क्योंकि इसी के सैलरी में डीए रिटायरमेंट बेनिफिट यूज करते हैं। तो एक कुछ भी एक टेंटेटिवली एक एजम्पशन ले सकते हो आप। ठीक है, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस देखते हैं।